नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे कि अगर आप सपने में खुद को पीपल का पेड़ काटते हुए देखते हैं या फिर किसी दूसरे व्यक्ति को पीपल का पेड़ काटते हुए देखते हैं तो इस तरह के सपने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आते हैं अपने प्रश्न के उत्तर पर। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि आप सपने में खुद को पीपल का पेड़ काटते हुए देखते हैं या फिर आप सपने में किसी दूसरे व्यक्ति को पीपल का पेड़ काटते हुए देखते हैं तो यह सपना एक बहुत ही अशुभ संकेत होता है। ऐसा सपना यह दर्शाता है कि आने वाले समय में आपको बड़ी मात्रा में धन की हानि होने वाली है। आपका बड़ी मात्रा में धन गायब होने वाला है। हो सकता है कि आपके घर या दफ्तर से आपके पैसे चोरी हो जाएं, या आप अपने पैसे जिसे देते हैं वह चोरी कर ले। यदि आप व्यवसाय करते हैं तो हो सकता है कि आपका पैसा डूब जाए या कोई आपका पैसा खा जाए। यदि आप नौकरी करते हैं तो हो सकता है कि आपकी नौकरी संकट में आ जाए और इसके बाद नई नौकरी पाने के लिए आपको बहुत मशक्कत करनी पड़ सकती है। ऐसे समय में आपको किसी से पैसे का लेन देन भी कम करना चाहिए और सतर्क होकर पैसे का सही इस्तेमाल ही करना चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।